आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पे आज हम लोग सीखेंगे बहुत ही most important question लेकर आये हूं मैं आप सभी के लिए ये 7th class में अगर आप हैं तो ये question जरूर ही आपको exam में आएंगे ठीक है अब तो ऐसे भी final exam आने वाले हैं कुछ दिनों में half early तो लगभग चली रहे हैं सब के यहां पे देखिए क्या कह रहा है write four rational numbers between minus one and two कह रहा है minus one और दो के बीच आप लोग चार rational number निकाल कर दिखाईए ठीक है तो सबसे पहले तो मैं आप लोगों को बता दूँ rational numbers होते क्या है यहां पे देख लीजिए rational number अब rational number क्या होते है rational number p by q के form में होता है और वहां पे q is not equal to zero होना चाहिए यानि यह इस तरह number हो सकते हैं लेकिन q कभी भी zero नहीं होना चाहिए तो उसे rational numbers कहेंगे numbers in the form of p by q is called rational numbers where q is not equal to zero ठीक है तो अब आईए solution इसका शुरू करते हैं यहां पे आप लोग rational number जान चुके हैं यहां क्या दे रखा है minus one तो minus one ले लिजिए minus one को हम कैसे लिख सकते हैं हम लिख सकते हैं minus four by four लिख सकते हैं और इसी तरह यह two है इस two को हम लोग कैसे लिख सकते हैं eight by four हमने क्या किया देखिए ध्यान दीजिए हमने इसमें p by q के form मेह कर दिया और इसके बाद हमने क्या किया यहां पे जो भी denominator है इसका भी चार आ गया इसका भी चार आ गया याने कि कुछ इसमें एक समान चीजे हो गई denominator दुनों का same हो गया और दूसरी बात कि अगर divide कर दें तो divide करने पर हमारे पास क्या आ जाएगा अगर minus four को four से करेंगे तो minus one आ जाएगा और eight by four करेंगे तो two आ जाएगा ठीक है तो number वहीं का वहीं है अब देखिए अब इनके और इनके बी by four फिर इसके numbers line पे हम लोग चलेंगे तो क्या मिलेगा हमें minus three by four इसी तरह minus two by four इसी तरह हमें मिलेगा minus one by four फिर आ जाएगा आपका zero और फिर इसमें कितना आ जाएगा इसी तरह चलते रहेंगे हम लोग by four अब plus में चलने लगा फिर क्या जाएगा two by four फिर क्या जाएगा three by four फिर four by four फिर आ जाएगा आपका six by four फिर आ जाएगा आपका seven by four क्यों seven by four पे क्यों रुख गया क्योंकि eight by four से इधर इधर की लेंगे अगर आप लेना चाहो तो ये भी आप रख सकते हो eight by four अब देखिए four by four और eight by four इन सब के बीच में ये आपके rational numbers आ चुके हैं और हमें निकालने कितने हैं ये देखे कितने निकल के आ गए एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस दस rational numbers निकल के आ गए इन में से कोई सा भी चार आप लिख दो तो वही वाले आपके answer तो ये सारे हैं लेकिन हमें four ही दे रखा है four rational numbers तो हमें चार देने हैं तो इसमें से चार लिख दिजिए कोई सा भी आपकी जो भी मर्जी है minus three by four minus two by four फिर हम इधर से ले लेते हैं three by four और seven by four ये आपके answer हो गए इसमें से जो भी आपको मर्जी है वह आप लोग लेके लिख सकते हों के thank you very much